Tihar jail में बंद दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal को एक बड़ा झटका लगा है। दरअसल पंजाब के सीएम भगवंत मान और आप सांसद संजय सिंह केजरीवाल से जेल में मुलाकात नहीं कर पाएंगे। तिहाड़ जेल प्रशासन ने दोनों को आज मुलाकात करने की इजाजत नहीं दी। तिहाड़ जेल प्रशासन ने सुरक्षा कारणों का हवाला देकर भगवंत मान और आप सांसद संजय सिंह को केजरीवाल से मुलाकात करने की परमिशन नहीं दी। 9 अप्रैल को भगवंत मान और संजय सिंह का केजरीवाल से मिलने का समय तय भी हो गया था। अब तिहाड़ जेल नया समय बताएगी, इसके बाद ही इनकी केजरीवाल से मुलाकात हो पाएगी। भगवंत मान ने पिछले दिनों तिहाड़ जेल में बंद केजरीवाल से मिलने के लिए वहां के जेल प्रशासन को चिट्ठी भी लिखी थी। आपको बता दें कि जेल नियमों के मुताबिक केजरीवाल से मुलाकात करने वालों का नाम रजिस्ट्रार में दर्ज कराना होता है, उसके बाद उन्हें समय दिया जाता है। भगवंत मान और संजय सिंह केजरीवाल से मुलाकात करने वाले थे, मगर सुरक्षा कारणों का हवाला देकर कोर्ट ने उन्हें परमिशन नहीं दी। आपको यह भी बता दें कि Arvind Kejriwal ने हाई कोर्ट में अपनी गिरफ्तारी को चुनौती दी थी। इस पर फैसला सुनाते हुए हाई कोर्ट ने केजरीवाल को बड़ा झटका दिया है। दिल्ली हाई कोर्ट ने केजरीवाल की गिरफ्तारी को जायज ठहराया। कोर्ट ने कहा कि ईडी के पास पर्याप्त सामग्री थी, जिसके आधार पर उन्होंने केजरीवाल को गिरफ्तार किया है। केजरीवाल द्वारा जांच में शामिल ना होना, उनके द्वारा की गई देरी का असर जुडिशियल कस्टडी में बंद लोगों पर भी पड़ रहा है। हाईकोर्ट ने यह भी कहा कि जो डॉक्यूमेंट ईडी ने अदालत में दिए हैं, इसके हिसाब से सभी नियम का पालन किया गया है। अब हाईकोर्ट के इस फैसले को केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगे। दिल्ली हाईकोर्ट ने केजरीवाल को झटका देते हुए कथित आबकारी नीति घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में अपनी गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली उनकी याचिका खारिज कर दी। इसका मतलब यह है कि वे अभी तिहाड़ जेल में ही रहेंगे और वहीं से सरकार चलाएंगे। जज ने केजरीवाल की उस दलील को भी खारिज कर दिया जिसमें गिरफ्तारी की टाइमिंग पर सवाल उठाए गए थे। जज ने कड़े शब्दों में कहा, कोर्ट राजनीति का अखाड़ा नहीं है, जज कानून से चलते हैं, राजनीति से नहीं। सीएम समेत सभी के लिए कानून बराबर है।
जो केजरीवाल साहब के वकील हैं वो लगे हुए हैं और लगातार न्यायालय इस बात को देख रहा है। वकील सारे कागजात के इंस्पेक्शन कर रहे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय से जल्द ही Arvind Kejriwal जी को न्याय मिलेगा, क्योंकि देखिए न्याय की न्याय की प्रक्रिया है और न्यायिक प्रक्रिया में कई बार विलंब होता है। पीएमएलए एक्ट में बहुत सारी जटिलताएं हैं जिसमें जमानत मिलने के प्रावधान कठिन है, मुश्किल है, और उसके साथ जब आप साक्ष्य ही पूरे नहीं रखेंगे तो कोर्ट के सामने पूरी बात आ नहीं रही है। बीस हजार पन्ने अनरिलाइड डॉक्यूमेंट में रखे गए हैं। मैं सभी पत्रकार मित्रों को बताना चाहता हूं, ईडी ने बीस हजार पन्ने अनरिलायड अपॉन डॉक्यूमेंट में रखे हैं, यानी कि बीस हजार कागजात छिपाए गए हैं, यानी कि बीस हजार कागजात ईडी कह रही है इस पे हमें भरोसा नहीं है। जबकि सेक्शन 50 पीएमएलए में तो आप झूठा बयान ले ही नहीं सकते। सबसे पहले बताया जाता है सेक्शन 50 पीएमएलए में कि देखो भाई, झूठी गवाही दोगे तो तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई होगी।